जब शंकर से दिल की बात कहो गे पक्का है वो सुनेगा हम कई बार करते हैं अगर हो सके कभी कभी होता है कि बहुत तकलीफ है और नहीं हो रहा काम बहुत दिनों से लगे और नहीं हो रहा हरा मुंग ले जाओ मुंक के दाने तो रहते हैं गर में केवल 31 मुंक के दाने लेकर जाईए, 31 चावल के दाने लेकर जाईए और 31 ही बेल पत्र लेकर जाईए जिस दिन सो्म बार की अश्टमी हो कौनसे दिन सोम बार की अश्टमी हो उस दिन शंकर जी के मंदिर में जाओ तीन चीज़ लेकर जाओ मूं के दाने चावल बिल पत चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर रख दो चोखट पर कहीं पर भी एकांत में उसको रख दिया है मूं के जो दाने लेकर गए हो 31 वो नंदी के पास में जो नंदी का पाउं उंचा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिए और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुंदरी वाली जो जगा है आपको पहले बताया है कथा में अशुक सुंदरी जी का स्थान ये शिवलिंग ये जलादारी जहां से पानी बहता है उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है जो शंकर भगवान की छोटी लड़की अशुक सुन्दरी का स्थान है शिवजी के तेरा बच्चे हैं तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुन्दरी यहीं पर विराजमान होती है जहां से पानी नीचे गिरता है परतेक शिवलिंग के सामने एक मोटी सी लाइन होगी उस मोटी सी जो लाइने अशुक सुन्दरी वहाँ पर जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो अपनी कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगाकर उस पर समर्पित करते जाओं उसकी डंडी जहां से पानी बैता है उस और होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो एक सुम्बर की अश्टमी पर करकर देखना दूसरी सुम्बर की अश्टमी आएगी अपने आप आपका काम हो गया होगा पावा से निवेदन को करो क्यों भटा करें हो बोला सब तुन का तुमारा